एक जंगल में एक बाघ और उसका बच्चा एक साथ रहते थे। दोनों ने कई दिनों से भोजन नहीं किया था, इसलिए दोनों बहुत भूखे थे और शिकार की खोज में इधर-उधर देख रहे थे जंगल में। तभी उन्होंने देखा एक बड़ा मोटा ताजा हाथी गाना गाते हुए जंगल की तरफ चला जा रहा है। तब बाघ का बच्चा अपने पापा से कहता है,
पापा पापा क्यों ना आज इसी हाथी का शिकार किया जाए।
तब बाघ अपने बच्चे से कहता है,
अरे मूर्ख, तुझे समझ नहीं आता इतने बड़े हाथी का हम शिकार कैसे करेंगे?
तब बाघ का बच्चा अपने पापा से कहता है,
पापा मेरे पास एक आइडिया है, कहे तो मैं आपको बताऊं।
तब दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई। लेकिन पास के झाड़ियों में बैठा एक lomdi बाघ की सारी योजनाओं को सुन लेता है और वह निश्चय करता है कि वह हाथी की जान जरूर बचाएगा। उसके बाद lomdi hathi के पास जाता है और उससे कहता है,
हाथी भैया हाथी भैया तुम्हारी जान को खतरा है। एक बाघ और उसका बच्चा तुम्हें अपना शिकार बनाने की सोच रहे हैं।
यह कहकर दोनों जंगल की तरफ निकल पड़ते हैं। जंगल में जाते जाते अचानक बाघ का बच्चा उनके सामने आता है और कहता है,
हाथी भैया हाथी भैया मेरे पापा को शिकारियों ने पकड़ लिया है, उनकी मदद करने के लिए आप मेरे साथ चले।
लेकिन हाथी और सियार को बाघ के योजना के बारे में पहले से पता होता है, इसलिए हाथी और सियार बाघ की बातों में नहीं आते हैं और वे उसे सबक सिखाने के लिए बाघ को दौड़ाने लगते हैं। बाघ अपनी जान बचाने के लिए बड़ी तेजी से भागता है और भागकर अपने पापा के पास जाता है और कहता है।
पापा पापा जान बची तो लाखों पाए।
तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि हमें बिना सोचे समझे किसी के बातों में विश्वास नहीं करना चाहिए। बच्चों, और भी cartoon वीडियो देखने के लिए जो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है उसे दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लो।